साक्षात्कार पढ़कर आपके मन में dhanraj pillay की कैसी छवि उभरती है, वर्णन कीजिए। उत्तर, जैसे कि साक्षात्कार में उल्लेख किया गया है, dhanraj pillay दुबली कद काठी के हैं। वे बहुत जुझारू स्वभाव के हैं। वह अपने आप को बहुत असुरक्षित महसूस करते हैं। बचपन का समय संघर्षपूर्ण होने के कारण वे तुनुक मिजाजी हैं। इन्हें गुस्सा अधिक आता है। वे अपने घर परिवार की बहुत इज्जत करते हैं। पहले वे अपनी पढ़ाई लिखाई को लेकर खुद को हीन समझते थे, लेकिन बाद में हॉकी से मिली प्रसिद्धि के बाद उन्हें खुद पर गर्व है। प्रश्न दो, dhanraj pillay ने जमीन से उठकर आसमान का सितारा बनने तक की यात्रा तय की है। लगभग सौ शब्दों में इस सफ़र का वर्णन कीजिए। उत्तर, dhanraj pillay का जमीन से उठकर आसमान का सितारा बनने की यात्रा अत्यंत संघर्षपूर्ण रही। इनका बचपन मुश्किलों से भरा था। गरीब परिवार से होने के कारण इनके पास अपनी हॉकी स्टिक तक नहीं थी। हॉकी खेलने के लिए इन्हें अपने साथियों के उधार पर हॉकी स्टिक मांगनी पड़ती थी और वे भी उन्हें तब मिलती थी जब उनके साथी खेल चुके होते थे। इन्हें अपने जीवन की पहली हॉकी स्टिक तब मिली जब इनके बड़े भाई का भारतीय कैंप के लिए चयन हुआ। तब इनके भाई ने अपनी पुरानी हॉकी स्टिक इन्हें दी। मात्र सोलह साल की उम्र में इन्होंने जूनियर राष्ट्रीय हॉकी सन 1985 में मणिपुर में खेली। 1986 में इन्हें सीनियर टीम में डाल दिया गया। इन्होंने सबसे पहले कृत्रिम घास तब देखी जब ये 1988 में नेशनल में भाग लेने दिल्ली आए। इनकी पहली गाड़ी एक सेकेंड हैंड अरमाडा थी। काफ़ी नामी खिलाड़ी बनने के बाद भी इन्हें लोकल ट्रेनों तथा बसों में सफ़र करना पड़ता था। 1999 में महाराष्ट्र सरकार ने इन्हें पवई में एक फ्लैट दिया और सन 2000 में इन्होंने अपनी फोर्ड आइकॉन खरीदी। मेरी माँ ने मुझे अपनी प्रसिद्धि को विनम्रता से संभालने की सीख दी है। dhanraj pillay के इस बात का क्या अर्थ है? उत्तर, सफलता से लोग प्रायः घमंड में अंधे हो जाते हैं, इसलिए dhanraj pillay की माँ ने उन्हें विनम्र रहने की सीख दी है। बड़ी से बड़ी कठिनाइयों को विनम्रता से हल किया जा सकता है। आदमी कितना भी बड़ा हो जाए, घमंड नहीं करना चाहिए, बल्कि विनम्र ही रहना चाहिए, जैसे फल से लदा एक पेड़ झुका रहता है। प्रश्न चार, ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता है, क्यों? पता लगाओ। उत्तर, ध्यानचंद हॉकी के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी थे। वे हॉकी स्टिक और बॉल के साथ इस तरह खेलते थे मानो कोई करिश्मा है, इसीलिए इन्हें हॉकी का जादूगर कहा जाता है। किन विशेषताओं के कारण हॉकी भारत का राष्ट्रीय खेल माना जाता है? उत्तर, हॉकी भारत में अत्यंत लोकप्रिय है। यह खेल भारत के सभी छोटे बड़े शहरों में अनेक वर्षों से खेला जाता रहा है। भारतीय खिलाड़ियों ने इस खेल में बहुत गौरव कमाया है। सन 1928 से 1956 तक भारत ने ओलंपिक खेलों में लगातार छह स्वर्ण पदक जीते, इसीलिए हॉकी भारत का राष्ट्रीय खेल माना जाता है।